So guys welcome back to my YouTube channel. और बात करेंगे वीवो की V30 series के बारे में, जो कि अभी रिसेंटली इंडिया में लॉन्च होने वाली है सात मार्च को। और इस सीरीज़ में आपको दो फ़ोन्स देखने को मिलेंगे, वीवो V30 और V30 Pro। तो बेसिकली आज हम इस वीडियो में बात करेंगे वीवो V30 के बारे में। और अगर आप कोई ऐसा फ़ोन देख रहे हैं जिसमें आपको परफॉर्मेंस और कैमरा और डिस्प्ले काफ़ी अच्छा देखने को मिले, तो आप वीवो की we series का इंतजार जरूर कर सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में वीवो V30 के फुल कन्फर्म specs की बात करेंगे, देखेंगे ये फ़ोन आपको किस प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा और इसमें आपको क्या कुछ फीचर्स अपग्रेड देखने को मिलने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, जिससे हम आपको ऐसे ही नए मोबाइल की जानकारी देते रहें। सबसे पहले अगर हम फ़ोन के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो फ़ोन का जो फ्रेम होने वाला है वो प्लास्टिक में देखने को मिलेगा। बैक और फ्रंट में आपको ग्लास का सपोर्ट जरूर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ फ़ोन की जो इन हैंड फीलिंग होगी काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि यहाँ पर जो फ़ोन होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा स्लिम और लाइट वेट होगा। इस फ़ोन की जो थिकनेस है वो आपको सेवन पॉइंट फाइव एम एम तक देखने को मिलेगी और वहीं वेट आपको वन एटी ग्राम तक में देखने को मिल जाएगा। साथ में अच्छी बात यह है कि फ़ोन में I P rating दी हुई है, तो ये फ़ोन डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट जरूर आपको देखने को मिलेगा। बैक में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्वायर शेप में कैमरा मॉड्यूल देखने को मिल जाएगा। साथ में उसी के नीचे आपको एक बिग ऑरा लाइट का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिसमें आप उसकी लाइट की इंटेंसिटी को कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर डिज़ाइन काफ़ी अच्छी दी हुई है, जो प्रीमियम लुक के साथ ये फ़ोन आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम इस फ़ोन के डिस्प्ले की बात करें तो इस फ़ोन में आपको 6.78 इंच का थ्री डी कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, जिसमें 1.5 के रेजोल्यूशन, टेन बिट कलर और एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट देखने को मिलेगा। फ़ोन में आपको 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले दिया हुआ है, तो जिससे डिस्प्ले में काफ़ी अच्छी स्मूथनेस देखने को मिल जाएगी। और साथ में इस डिस्प्ले में आपको 2800 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। तो इंडोर और आउटडोर जो विजिबिलिटी होने वाली है डिस्प्ले में वो काफ़ी बेटर देखने को मिलेगी। नो डाउट यहाँ पर जो डिस्प्ले दिया हुआ है वो काफ़ी अच्छा है। अगर आप कंटेंट वॉचिंग करते हैं या फिर मूवी लवर हैं तो इस डिस्प्ले में जो वीडियो क्वालिटी होने वाली है वो काफ़ी आपको बेटर देखने को मिलेगी। वहीं अगर हम इस फोन के प्रोसेसर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से सेवन जेन थ्री का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। फोर एन एम की फैब्रिकेशन पे बेस्ड है, तो परफॉर्मेंस और स्पीड काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। इस फ़ोन का जो प्रोसेसर है इसका एंटुतु स्कोर आपको नाइन लाख के अप्रॉक्स देखने को मिलेगा। तो गेमिंग परफॉर्मेंस भी आपको इस फ़ोन में काफ़ी बेटर देखने को मिलेगी। साथ में इस फ़ोन में आपको L P D D F five X RAM, U F S three point one का स्टोरेज टाइप देखने को मिलेगा और टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक की क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाएगी। साथ में आपको इस फ़ोन में एंड्रॉइड फोर्टीन और फनटच ओ एस फोर्टीन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन के ऑप्शन और नए फीचर्स आपको इस फ़ोन में देखने को मिलेंगे। तो नो डाउट यहाँ पर परफॉर्मेंस फ़ोन में काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर हम इस फ़ोन के कैमरे सेक्शन की बात करते हैं तो वीवो की वी थर्टी सीरीज़ में आपको जैज़ का कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको वीवो के एक्स सीरीज़ में देखने को मिला था। तो इस बार आपको वीवो की वी थर्टी सीरीज़ में काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी देखने को मिलने वाली है। इस फ़ोन में आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप देखने को मिलेगा। मेन कैमरा जो होगा वो 50 मेगापिक्सल का होगा, जिसमें आपको OIS का सपोर्ट देखने को मिलेगा और सेकंड कैमरा भी आपको 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, जो कि अल्ट्रा वाइड होने वाला है। बैक कैमरे से आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं सिक्सटी एफ पी एस पे। फ्रंट में अगेन आपको 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा और फ्रंट कैमरे से भी आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकेंगे। तो नो डाउट यहाँ पर कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। कैमरे में आपको पोर्ट्रेट मोड, नाइट मोड और सिनेमेटिक मोड देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी आप बैक एंड फ्रंट कैमरे से कर पाएंगे। वहीं अगर हम इस फोन के बैटरी सेक्शंस की बात करते हैं तो इस फोन में आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी हुई है, साथ में 80 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो नो डाउट यहाँ पर बैटरी बैकअप अच्छा होगा, क्योंकि जो प्रोसेसर है वो आपको फोर एन एम की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड देखने को मिलेगा। और अच्छी बात यह भी है कि जो चार्जिंग है वो फास्ट स्पीड आपको दिया हुआ है, तो आप इस फोन की बैटरी को जल्दी चार्ज भी कर सकेंगे। कुछ अदर फीचर्स की बात करते हैं तो इस फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट देखने को मिलेगा, फेस अनलॉक और सभी प्रकार के सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा। यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इस फोन में आपको सिंगल स्पीकर दिया हुआ है, साथ में एनएफसी और एक्स एक्सेस मोटर का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, जिससे इस फोन में हैप्टिक फीडबैक काफ़ी बेटर देखने को मिल जाएगा। और इस फोन में कनेक्टिविटी के लिए आपको ब्लूटूथ का वर्जन 5.3 का सपोर्ट देखने को मिलेगा, वाईफाई 7 भी आपको देखने को मिलेगा। तो नो डाउट यहाँ पर कनेक्टिविटी भी काफ़ी बेटर आपको देखने को मिल जाएगी। फाइनली अगर हम बात करते हैं इस फोन के प्राइस की, तो ये फ़ोन आपको इंडिया में अंडर 35,000 में देखने को मिलेगा और वहीं Vivo V30 Pro आपको 40,000 तक में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप मुझे बताइए कि ये फ़ोन आपको कैसा लगा और इस प्राइस रेंज में आपको इस फ़ोन में क्या बेटर देखने को मिल रहा है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।